Hello everyone, welcome to Knowledge Mall. तो आज की वीडियो में हम लोग लगाएंगे Bihar Daroga SI Mains के लिए Practice Set. साथ ही अगर आप बीएसएससी या बीएसएससी सीजीएल की तैयारी कर रहे हैं तो भी ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। क्वेश्चन है पहला कि जब किसी अर्थव्यवस्था में व्यापार घाटा और राजकोषीय घाटा दोनों हो तो उसे क्या कहते हैं? आंसर है ऑप्शन बी, दोहरा घाटा। जब किसी भी अर्थव्यवस्था में व्यापार घाटा और राजकोषीय घाटा दोनों हो तो उसे दोहरा घाटा कहा जाता है। निम्नलिखित में से किस वित्तीय वर्ष में भारतीय रुपये का दो बार अवमूल्यन किया गया? आंसर है ऑप्शन बी, उन्नीस सौ इक्यानवे बिरानवे में। भारत में 1 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे और 3 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे वित्तीय वर्ष इक्यानवे बिरानवे को रुपये में दो चरणों में अठारह उन्नीस प्रतिशत का अवमूल्यन किया गया तथा मार्च उन्नीस सौ बिरानवे में दोहरे विनिमय दरों वाली उदारवादी विनिमय दर प्रबंधन व्यवस्था को अपनाया गया। भारत सरकार के बजट के कुल घाटे में सबसे अधिक योगदान है। आंसर है ऑप्शन सी, राजकोषीय घाटा का। भारत सरकार के बजट के कुल घाटे में सबसे अधिक योगदान राजकोषीय घाटे का होता है। उपभोक्ता कीमत सूचकांक सीपीआई का प्रयोग किया जाता है। आंसर है ऑप्शन सी, किसी अर्थव्यवस्था में वस्तुओं एवं सेवाओं के कीमतों में परिवर्तन की माप करने के लिए। निम्नलिखित में से किसे चलायमान मुद्रा या गर्म, गर्म मुद्रा कहा जाता है? आंसर है ऑप्शन बी, एफपीआई को। जिस मुद्रा का उपयोग हम अपने दैनिक जीवन को चलाने के लिए करते हैं उसे चलायमान मुद्रा कहा जाता है। चलायमान मुद्रा को सामान्यतया एफपीआई मुद्रा भी कहा जाता है। वीर बाल दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? आंसर है ऑप्शन डी, 26 दिसंबर को। निम्नलिखित में से किस पूर्व प्रधानमंत्री की जयंती पर 25 दिसंबर को प्रतिवर्ष सुशासन दिवस गुड गवर्नेंस डे के रूप में मनाया जाता है? आंसर है ऑप्शन सी, अटल बिहारी वाजपेयी की जयंती पर। जुआरी ब्रिज निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? आंसर है ऑप्शन ए, गोवा में। भारतीय सर्वेक्षण विभाग का स्थापना किस वर्ष हुआ था?
आंसर है ऑप्शन बी सत्रह ईस्वी में। विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग के अंतर्गत भारतीय सर्वेक्षण विभाग, जो देश का राष्ट्रीय सर्वेक्षण और मानचित्रण संगठन है तथा भारत सरकार का सबसे पुराना वैज्ञानिक विभाग है, इसकी स्थापना 1767 में की गई थी। ब्राजील में सवाना प्रकार की घास कहलाती है। आंसर है ऑप्शन बी लिम्पो। पर्वत शिखर पर मिलने वाली चट्टान सतह कहलाती है। आंसर है ऑप्शन ए फेलसेनमीर। निम्नलिखित में से कौन सा एक भूमि से घिरा बंदरगाह है? आंसर है ऑप्शन ए विशाखापत्तनम। विशाखापत्तनम बंदरगाह आंध्र प्रदेश में स्थित सबसे गहरा भूमि से घिरा और संरक्षित बंदरगाह है। मानचित्र पर दो बिंदुओं के बीच की दूरी को मापने का उपकरण है। आंसर है ऑप्शन बी प्लेटोमीटर। सौर तंत्र किस प्रकार का तंत्र है? आंसर है ऑप्शन बी बंद तंत्र। संवृत्त तंत्र या बंद तंत्र क्लोज सिस्टम ऐसे भौतिक तंत्र को कहते हैं जिसमें बाहर से कोई पदार्थ ना अंदर आ सकता है और ना ही अंदर से बाहर जा सकता है। विश्व का सर्वाधिक लंबी तटरेखा वाला देश कौन सा है? आंसर है ऑप्शन ए कनाडा। इंडोनेशिया की स्थानांतरणीय स्थानांतरणशील कृषि कहलाती है। आंसर है ऑप्शन सी लदांग। भारत का एकमात्र जीवित ज्वालामुखीय द्वीप अवस्थित है। आंसर है ऑप्शन बी निकोबार द्वीप समूह में। भारतीय द्वीप समूह में कुछ छोटे द्वीपों की उत्पत्ति ज्वालामुखी से हुई है। बैरन आइसलैंड नामक द्वीप भारत का एकमात्र जीवित ज्वालामुखी अंडमान व निकोबार द्वीप समूह में स्थित है। निम्नलिखित राज्यों में से कौन सा पटकाई पहाड़ियों से सन, पटकाई पहाड़ियों में संलग्न नहीं है? आंसर है ऑप्शन बी त्रिपुरा। पटकाई पहाड़ियां असम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम एवं नागालैंड से संलग्न है। त्रिपुरा राज्य पटकाई राज्यों से संलग्न नहीं है, बल्कि यह मिजो पहाड़ियों से संलग्न है। शिवालिक पहाड़ियां निम्नलिखित में से किसका हिस्सा है? आंसर है ऑप्शन डी हिमालय का। शिवालिक पहाड़ियां या बाह्य हिमालय हिमालय की एक बाहरी पर्वतमाला है जो भारतीय उपमहाद्वीप के उत्तरी भाग में पश्चिम में सिंधु नदी से लेकर पूर्व में ब्रह्मपुत्र नदी तक 2400 किलोमीटर तक है। किस अधिवेशन में कांग्रेस नरम एवं गरम दल में विभाजित हो गया था?
आंसर है ऑप्शन बी, सूरत अधिवेशन में। सन 1907 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन सूरत में हुआ, जिसमें कांग्रेस गरम दल और नरम दल नामक दो दलों में बट गया। इसी को सूरत विभाजन भी कहते हैं। 1907 के अधिवेशन की अध्यक्षता नरम दल के नेता रास बिहारी घोष ने की थी। निम्नलिखित में से किस वर्ष में लॉर्ड विलियम बेंटिक द्वारा प्रेस स्वतंत्रता प्रदान की गई? आंसर है ऑप्शन डी 1835 में। शकों पर विजयोपरांत चंद्रगुप्त द्वितीय ने निम्नलिखित में से किस धातु के सिक्के प्रचलित किए थे? आंसर है ऑप्शन बी चांदी के। चंद्रगुप्त द्वितीय चांदी के सिक्के को जारी करने वाला पहला गुप्त शासक है। इस सिक्के को रूपक कहा जाता है। कमल महल का संबंध निम्नलिखित में से किस साम्राज्य से था? आंसर है ऑप्शन ए विजयनगर से। विजयनगर के राजकीय केंद्र के सबसे सुंदर भवनों में से एक कमल महल है। संभवतः यह परिषदीय सदन था जहां राजा अपने परामर्शदाताओं से मिलता था। निम्नलिखित में से कौन कुषाणों की दूसरी राजधानी रही है? आंसर है ऑप्शन सी मथुरा। कनिष्क कुषाण साम्राज्य का सबसे शक्तिशाली शासक था। उसके साम्राज्य की राजधानी पुरुषपुर या पेशावर थी। लगभग 2000 वर्ष पूर्व मथुरा कुषाणों की दूसरी राजधानी बनी। मथुरा एक धार्मिक केंद्र भी रहा है। यहाँ बौद्ध विहार और जैन मंदिर हैं। यह कृष्ण भक्ति का महत्वपूर्ण केंद्र था। दक्षिणापथ के स्वामी निम्नलिखित में से कौन कहे जाते थे? आंसर है ऑप्शन बी सातवाहन। तीनों मुखियाओं चोल, चेर और पांड्य के शासन के लगभग 200 वर्ष बाद 2100 वर्ष पूर्व पश्चिम भारत में सातवाहन नामक राजवंश का प्रभाव बढ़ गया। सातवाहनों का सबसे प्रमुख राजा गौतमी पुत्र श्री सतकर्णी था। उसके बारे में हमें उसकी मां गौतमी बलश्री के एक अभिलेख से पता चलता है। वह और अन्य सभी सातवाहन शासक दक्षिणापथ के स्वामी कहे जाते थे। निम्नलिखित में से किसे गरीब नवाज कहा जाता था? आंसर है ऑप्शन ए मोइनुद्दीन चिश्ती को। The story of Indian archaeology किसकी पुस्तक है? आंसर है option A S N Rao. Buddha की जीवनी बुद्ध चरित के रचनाकार कवि निम्नलिखित में से कौन थे? आंसर है ऑप्शन डी अश्वघोष। बुद्ध की जीवनी बुद्ध चरित के रचनाकार कवि अश्वघोष थे। ये कुषाणों के सबसे प्रसिद्ध शासक कनिष्क के दरबार में रहते थे। पार्श्व और वसुमित्र जैसे बौद्ध दार्शनिक तथा नागार्जुन जैसे विद्वान कनिष्क के दरबार में विद्यमान थे। चोलों का महत्वपूर्ण पतन कौन सा था?
आंसर है ऑप्शन सी पुहार। चोलों का महत्वपूर्ण पतन पुहार या कावेरी पट्टनम था। दिल्ली सल्तनत के अंतर्गत बंदगाह शब्द किसके लिए प्रयोग किया जाता था? आंसर है ऑप्शन ए गुलामों के लिए। गुलामों को फारसी में बंदगाह कहा जाता था तथा इन्हें सैनिक सेवा के लिए खरीदा जाता था। साथ ही उन्हें राज्य के कुछ महत्वपूर्ण राजनीतिक पद भी दिए जाते थे। उस समय के विद्वानों का कहना था कि सुल्तानों के लिए योग्य और अनुभवी गुलाम बेटों से भी बढ़कर होता है। किसने गैरिसन शहर सैनिकों के लिए बनवाया था? आंसर है ऑप्शन सी अलाउद्दीन खिलजी ने। गैरिसन शहर एक किले बंद का बसाव था जहां सैनिक रहते थे। तेरहवीं सदी के आरंभिक वर्षों में दिल्ली के सुल्तानों ने मंगोलों से रक्षा के लिए गैरिसन शहर बनाया था, जो सैनिकों के निवास के लिए बने मजबूत किलेबंदी शहर था। गैरिसन शहर का विस्तार अलाउद्दीन खिलजी और मोहम्मद बिन तुगलक के काल में हुआ था। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद जिसके तहत राज्यपाल को विधानमंडल के विश्राम काल में अध्यादेश प्रख्यापित करने की शक्ति प्राप्त है? आंसर है ऑप्शन ए अनुच्छेद 213। भारत के संविधान में विधान परिषद के उत्सादन या सृजन की उपबंध अंतर्विष्ट है। आंसर है ऑप्शन बी अनुच्छेद 169 में। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने किस मौलिक अधिकार को भारतीय संविधान का हृदय एवं आत्मा कहा था? आंसर है ऑप्शन ए अनुच्छेद 32 को। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने उपचारों का अधिकार, जो कि अनुच्छेद 32 में वर्णित है, को भारतीय संविधान का हृदय एवं आत्मा कहा था। भारतीय संविधान के किस संशोधन द्वारा नगर पालिका कानून को अद्यतन बना दिया गया है? आंसर है ऑप्शन डी चौहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा। कोई विधेयक सॉरी कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्णय राज्य में कौन करता है? आंसर है ऑप्शन डी विधानसभा का अध्यक्ष। शिक्षा का अधिकार किस संविधान संशोधन द्वारा मौलिक अधिकार में शामिल किया गया? आंसर है ऑप्शन डी छियासीवां संविधान संशोधन द्वारा। छियासीवें संविधान संशोधन अधिनियम 2002 के द्वारा संविधान में अनुच्छेद 21 का ए, 45 तथा 51 का ए को जोड़ा गया। इसके द्वारा राज्य ने 6 से 14 वर्ष की आयु वर्ग के सभी बच्चों के लिए निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान किया है। अनुच्छेद 21 का ए के द्वारा बच्चों को यह मौलिक अधिकार दिया गया कि वह अनिवार्य रूप से शिक्षा प्राप्त कर सके। भारत के नियंत्रण एवं महालेखा परीक्षक अधिकतम कितने वर्षों के लिए अपना पद धारण कर सकते हैं?
आंसर है ऑप्शन डी, छह वर्षों के लिए। किसी भी कैग प्रमुख का कार्यकाल छह वर्ष या पैंसठ वर्ष की उम्र जो भी पहले होगा की अवधि के लिए राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाता है। राष्ट्रीय हरित अधिकरण एनजीटी का मुख्यालय कहाँ स्थित है? आंसर है ऑप्शन ए, नई दिल्ली में। एनजीटी की स्थापना का मुख्य उद्देश्य पर्यावरण संबंधी मुद्दों का तेजी से निपटारा करना है, जिससे देश की अदालतों में लगे मुकदमों के बोझ को कुछ कम किया जा सके। एनजीटी का मुख्यालय दिल्ली में है, जबकि अन्य चार क्षेत्रीय कार्यालय भोपाल, पुणे, कोलकाता एवं चेन्नई में स्थित है। C N H two N plus two किसका सामान्य सूत्र है? आंसर है ऑप्शन सी, एल्केन का। अमीबा और प्रोटोजोआ निम्नलिखित में से किस जगत के अंतर्गत आते हैं? आंसर है ऑप्शन ए, प्रोटिस्टा के अंतर्गत। एक कोशिक शैवाल, डाइएटम, प्रोटोजोआ, अमीबा और यूग्लेना प्रोटिस्टा जगत के जीवों के कुछ उदाहरण हैं। निम्नलिखित पर विचार करें और बताएं कि उपयुक्त ऊतकों में से कौन से जंतु ऊतकों के प्रकार हैं। आंसर है ऑप्शन डी, एक, दो, तीन और चार, ये सभी एपिथेलियमी ऊतक, पेशी ऊतक, संयोजी ऊतक, तंत्रिका ऊतक, ये सभी ऊतक जंतु ऊतकों के प्रकार हैं। दो परमाणुओं को समस्थानिक यानी कि आइसोटोप कहा जाता है यदि। आंसर है ऑप्शन ए, उनकी परमाणु संख्या समान पर, परंतु द्रव्यमान संख्या भिन्न हो। एक ही तत्व के परमाणु जिनकी परमाणु संख्या समान लेकिन द्रव्यमान संख्या भिन्न होती है समस्थानिक कहलाते हैं। और किसी तत्व का प्रत्येक समस्थानिक एक शुद्ध पदार्थ होता है। समस्थानिकों के रासायनिक गुण समान लेकिन भौतिक गुण अलग-अलग होते हैं। हमारी आंख का कौन सा भाग पराबैंगनी बी विकिरण का अवशोषण करता है? आंसर है ऑप्शन बी, स्वच्छ मंडल यानी कॉर्निया। हमारी आंख का कॉर्निया पराबैंगनी बी यानी कि यूवीबी विकिरण का अवशोषण करता है। इसकी उच्च मात्रा के कारण कॉर्निया का शोथ हो जाता है, जिसे मोतियाबिंद कहा जाता है। ग्रीन मफलर प्रदूषण संबंधित है। आंसर है ऑप्शन बी, ध्वनि से। हिपेरिन नामक प्रोटीन का उत्पादन किसके द्वारा होता है? आंसर है ऑप्शन ए, यकृत कोशिकाओं से। किसी पूर्ण चालक खोखले पिंड के अंदर विद्युत क्षेत्र होता है। आंसर है ऑप्शन बी, शून्य। विद्युत धारा की दिशा होती है।
आंसर है ऑप्शन सी, परिपथ में इलेक्ट्रॉन के प्रवाह के दिशा के विपरीत। मेसनर प्रभाव संबंधित है। आंसर है ऑप्शन ए, अतिचालकता से। शून्य प्रतिरोधकता के अलावा अतिचालकता की दशा में पदार्थ के भीतर चुंबकीय क्षेत्र भी शून्य हो जाता है, जिसे मेसनर प्रभाव के नाम से जाना जाता है। निम्नलिखित वस्तुओं में से किसका यंग प्रत्यास्था गुणांक सबसे अधिक होगा? आंसर है ऑप्शन बी, स्टील का। गुटनिरपेक्ष आंदोलन का प्रथम शिखर सम्मेलन कब हुआ था? आंसर है ऑप्शन सी, 1961 में। गुटनिरपेक्ष आंदोलन का पहला सम्मेलन वर्ष 1961 में बेलग्रेड युगो, युगोस्लाविया में आयोजित किया गया था। इस सम्मेलन में दुनिया के 25 देशों ने भाग लिया था। वर्तमान में दुनिया के 120 देश इस समूह के सक्रिय सदस्य हैं। हाल ही में वर्ष 2023 के मैन बुकर पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? आंसर है ऑप्शन बी, पॉल लिंच को। आयरिश लेखक पॉल लिंच को उनकी किताब प्रॉफिट सॉन्ग्स के लिए बुकर पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया। समतल दर्पण की न्यूनतम लंबाई क्या होनी चाहिए जिसमें एक व्यक्ति जिसकी लंबाई 1.5 मीटर है अपनी पूरी लंबाई देख सके? आंसर है ऑप्शन ए, 0.75 मीटर। एक्चुअल में सम, आ, समतल दर्पण की जो न्यूनतम लंबाई होनी चाहिए, अगर कोई लम, आ, व्यक्ति जितना आ, लंबा है उसे उसके आधी लंबाई के ऊंचाई वाले दर्पण चाहिए, यानी कि जैसे कि 1.5 मीटर उसकी लंबाई है तो उसे इसका आधा यानी कि 0.75 मीटर ऊंचाई वाले दर्पण चाहिए। अरब यात्री अल मसूदी ने किस शासक के शासनकाल में भारत की यात्रा की? आंसर है ऑप्शन डी, महिपाल प्रथम के शासनकाल में। भारत में सबसे बड़ा लिग्नाइट उत्पादक राज्य कौन सा है? आंसर है ऑप्शन ए, तमिलनाडु। कॉप 28 का आयोजन किस शहर में हुआ? आंसर है ऑप्शन डी, दुबई में। हाल ही में conference of party COP COP का 28वां सम्मेलन संयुक्त अरब अमीरात के दुबई में संपन्न हुआ, जिसमें एक देशों के प्रतिनिधियों ने ग्लोबल वार्मिंग को रोकने के लिए अपनी पहलों को प्रस्तुत किया और भविष्य की जलवायु कार्रवाइयों पर चर्चा में भागीदारी की। कृत्रिम बुद्धिमत्ता पर वैश्विक भागीदारी शिखर सम्मेलन दिसंबर 2023 में कहां आयोजित हुआ? आंसर है ऑप्शन ए, नई दिल्ली में। भारत में उपभोक्ता मूल्य सूचकांक का आधार वर्ष क्या है?
आंसर है ऑप्शन बी 2012, यानी कि 2011-12 उपभोक्ता मूल्य सूचकांक का आधार वर्ष है। जब एक धातु की छड़ को गर्म करते हैं तो इसका प्रसार होता है क्योंकि? आंसर है ऑप्शन ए, इसके परमाणु के बीच दूरी बढ़ती है। पादप जगत के अंतर्गत सर्वाधिक मात्रा में पाए जाते हैं। आंसर है ऑप्शन डी कवक। कवक पादप जगत के अंतर्गत पाई जाने वाली सभी जातियों में सर्वाधिक मात्रा में पाए जाते हैं और साथ ही संसार में जातियों की कुल संख्या मछली, उभयचर जिसे एम्फीबिया भी कहते हैं, सरीसृप तथा स्तनधारियों से अधिक हैं। फिटकरी गंदे पानी को किस प्रक्रिया द्वारा स्वच्छ करती है? आंसर है ऑप्शन बी स्कंदन द्वारा। जल में कार्बन डाइऑक्साइड प्रभावित करने पर बना सोडा वाटर। आंसर है ऑप्शन सी अम्लीय प्रकृति का है। सिरका का रासायनिक नाम क्या है? आंसर है option A acetic acid. Motilal Nehru और सी आर दास द्वारा 1923 ईस्वी में गठित पार्टी का नाम क्या था? आंसर है ऑप्शन बी स्वराज पार्टी। वह प्राधिकारी कौन सा है जो भारत की समेकित निधि से राज्यों के राजस्व सहायता अनुदान पर लागू होने वाले सिद्धांतों की सिफारिश करता है? आंसर है ऑप्शन सी लोक लेखा समिति। सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की कुल स्वीकृति कितनी, स्वीकृति संख्या कितनी है? आंसर है ऑप्शन बी चौंतीस। हाल ही में इंटरनेशनल सोलर अलायंस आईएसए का पंचानवे सदस्य बनने वाला देश कौन सा है? आंसर है ऑप्शन बी चिली। जनगणना 2011 के अंतिम आंकड़ों के अनुसार बिहार की कुल जनसंख्या कितनी है? आंसर है ऑप्शन सी दस करोड़ चालीस लाख निन्यानवे हजार चार सौ बावन। इसे आप डिजिट में याद रखें या जैसे याद रखें या दस चालीस निन्यानवे चार सौ बावन, इस तरह से आप याद रख सकते हैं। पटना प्रमंडल में कितने जिले हैं? आंसर है ऑप्शन ए छह। वर्तमान में पटना मंडल में छह जिले हैं जो पटना, नालंदा, भोजपुर, बक्सर, रोहतास और कैमूर हैं। उत्तर पूर्वी के किस राज्य को मेलोसिस बेसिन कहा जाता है?
आंसर है ऑप्शन बी मिजोरम को। संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद का गठन कब किया गया था? आंसर है ऑप्शन ए जून 2006 में। संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद का गठन वर्ष 2006 में संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा किया गया था। इसने मानवाधिकार पर पूर्व संयुक्त राष्ट्र आयोग का स्थान लिया था। मानव विकास सूचकांक की अवधारणा किसने दी थी? आंसर है ऑप्शन सी महबूब उल हक। भारतीय मृदा में जिस सूक्ष्म तत्वों की सर्वाधिक कमी है वह है। आंसर है ऑप्शन डी जस्ता। पानी की टंकी में फंगी को नष्ट करने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाला रसायन कौन सा है? आंसर है ऑप्शन डी कॉपर सल्फेट। विश्व व्यापार संगठन के तेरहवें मंत्री स्तरीय सम्मेलन के अध्यक्ष डॉक्टर थानी अल जायोदी किस देश के हैं? आंसर है ऑप्शन डी संयुक्त अरब अमीरात के। संयुक्त अरब अमीरात के विदेश व्यापार मंत्री डॉक्टर थानी अल जायोदी को फरवरी 2024 में अबू धाबी में आयोजित होने वाले विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यूटीओ के तेरहवें मंत्री स्तरीय सम्मेलन के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। तो ये थे आज की वीडियो। आई होप कि वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो हमेशा की तरह लाइक करें, कमेंट करें और दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। धन्यवाद।